Hello my all lovely students, I hope आप लोग बहुत अच्छे हैं, पढ़ाई भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे। चिल्ड्रन, आज का जो लेक्चर है, आज का लेक्चर है Class-6 का कंप्यूटर का चैप्टर फर्स्ट, ठीक है, fundamental of computer. Previous lecture में मैंने आप लोगों को हाफ पोर्शन पढ़ा दिया है लगभग, working of a computer system, input, CPU, output, IPO cycle, ये सारी चीज़ें, हम्म, हार्डवेयर जो डिवाइसेज हैं उसके बारे में मैंने आप लोग को बता दिया है, light pen, graphic tablet and all, ठीक है। और इस लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट CPU से, ठीक है। अगर प्रीवियस लेक्चर आप लोगों ने नहीं देखा है तो प्रीवियस लेक्चर भी देख लीजिए, तभी आप लोग कनेक्ट कर पाएंगे अच्छे से, ठीक है। तो चलिए, इनपुट डिवाइसेस की जो सीरीज चल रही थी उसमें हमने keyboard, mouse, joystick, light pen, graphic tablet, scanner, touch screen, microphone, digital camera, web camera, magnetic ink, character reader, ठीक है, ओ एम आर, बारकोड, ये सारा हमने देखा, ठीक है। अब पढ़ेंगे सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट CPU, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है कंप्यूटर का, ठीक है। आप सब लोग जानते हैं कि CPU कंप्यूटर का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो जानते हैं इसके बारे में। CPU is the most important part of the computer. Computer का मुख्य भाग क्या है? CPU, ठीक है। ये सभी एक्टिविटी को मैनेज करता है कंप्यूटर पे, एंड जो भी इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट है वो CPU से कनेक्टेड होते हैं, केबल से या वायर से CPU से कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। Actual processing is done within this unit only. जो एक्चुअल जो प्रोसेसिंग होती है वो किस पे होती है? CPU के थ्रू ही होती है, ठीक है। इसलिए इसे हम कहते हैं brain of a computer. CPU को कहते हैं ब्रेन ऑफ अ कंप्यूटर, ठीक है। कंप्यूटर का दिमाग किसे कहते हैं? CPU को। ये चीज़ आप ध्यान रखना, ठीक है। और जो प्रोसेसिंग होता है, जो डेटा प्रोसेस का जो फंक्शन होता है वो CPU के थ्रू होता है, ठीक है। और CPU में हम इनपुट किसके थ्रू देते हैं? कीबोर्ड एंड CPU को जो इनपुट मिलता है कीबोर्ड से हम जो भी इंस्ट्रक्शन देते हैं या फिर स्टोर जो भी डेटा स्टोर होता है वहाँ से भी डेटा एक्सेस करता है CPU, ठीक है। और ये जो सारा प्रोसेस है, कैलकुलेशन, जो सारा प्रोस-, डेटा प्रोसेस होता है, कैलकुलेशन होती है, ये सारी चीज़ें डिस्प्ले होती है, जो रिजल्ट होता है डिस्प्ले किस पे होता है? Monitor पे, ठीक है, जैसा हम इंस्ट्रक्शन देते हैं, ठीक है। समझ में आया आप लोगों को? CPU क्या है? डेटा प्रोसेस CPU में होता है और जो इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स वो CPU से कनेक्टेड होते हैं, वायर से या केबल से, ठीक है। और brain of a computer CPU है, और CPU को इनपुट किसके थ्रू मिलता है? कीबोर्ड या भी जो भी स्टोर होते हैं डेटा, ठीक है, मेमोरी से। The the three main parts of the CPU. CPU के तीन मुख्य भाग, चलिए देखते हैं क्या है CPU के तीन मुख्य भाग। सबसे पहला है मेमोरी यूनिट, शॉर्ट में इसे एमयू कहते हैं, ठीक है।
ये कंप्यूटर की मेन मेमोरी है, main memory of the computer, और इसे हम प्राइमरी मेमोरी या इंटरनल मेमोरी भी कहते हैं। किसे? मेमोरी यूनिट को, ठीक है। ये डायरेक्टली एक्सेस कर, it is used directly and accessed by the CPU during processing of data. CPU यहाँ से डेटा को डायरेक्ट एक्सेस कर प्रोसेसिंग के दौरान यहाँ से डायरेक्ट डेटा रिसीव करता है, ठीक है। किससे? मेमोरी यूनिट से। इसे हम प्राइमरी मेमोरी या इंटरनल मेमोरी भी कहते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, ये तो आपका हो गया पहला। अब देखते हैं दूसरा इंपॉर्टेंट पार्ट कौन सा है CPU का, क्या है? Control unit, CU। Control unit जैसा कि आपको नाम से ही पता चल रहा है, कंट्रोल, ठीक है। ये क्या करता है, सभी जो कंप्यूटर के पार्ट्स हैं, जो ऑपरेशंस होता है उसे कंट्रोल करता है, but does not carry out any actual data processing operation. लेकिन डेटा प्रोसेसिंग ऑपरेशन में इसका कोई भी योगदान नहीं होता है, ठीक है। डेटा प्रोसेसिंग ऑपरेशन में ये पार्टिसिपेट नहीं करता। ये जो ऑपरेशंस हो रहे थे, जो कंप्यूटर के पार्ट्स हैं उसको कंट्रोल करता है and manage and coordinate all unit of the computer. Computer की जो भी यूनिट है, जो भी सारी, जो भी फंक्शन है उसको कंट्रोल करने और मैनेज करने का काम करता है, उसमें सहयोग करता है, ठीक है, कोऑर्डिनेट करता है, मैनेज करता है, ठीक है। अब देखते हैं जो थर्ड इंपॉर्टेंट पार्ट है CPU का, वो है, सॉरी, वो है arithmetic logic unit, A L U. A L U का फुल फॉर्म क्या होता है? Arithmetic logic unit. This unit consist of two section. इस यूनिट में दो सेक्शन है, वो कौन कौन सा है? सबसे पहला है arithmetic section, performs arithmetic operations like addition, subtractions, multiplication and division. जो पहला जो इसका सेक्शन है वो है एरिथमेटिक सेक्शन, यानी जिसमें गणना के काम होते हैं, गणितीय क्रियाएं होती हैं, ठीक है। एडिशन हो गया, सब्सट्रैक्शन, प्लस माइनस, गुणा भाग आप सब कर सकते हो इसमें, ठीक है। अब देखते हैं दूसरा इसका सेक्शन क्या है। किसका सेक्शन हम देख रहे हैं बच्चों? हम देख रहे हैं ए एल यू का सेक्शन, ठीक है। इसमें टू सेक्शन होता है। सबसे पहला एरिथमेटिक सेक्शन, जो कि हमने जान लिया, इसमें प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवीजन होता है, ठीक है। इसका दूसरा सेक्शन है लॉजिकल सेक्शन, लॉजिक सेक्शन। ये क्या परफॉर्म करता है? ये लॉजिक ऑपरेशंस को परफॉर्म करता है, जैसे डेटा को कंपेयर करना, सिलेक्ट करना, मैच कराना डेटा एंड डेटा को मर्ज करना, ये सारा काम जो होता है ये लॉजिक सेक्शन करता है, ठीक है। तो ए एल यू का दो सेक्शन है, एरिथमेटिक सेक्शन और लॉजिक सेक्शन, दोनों को हमने पढ़ लिया। अब आगे देखते हैं क्या है output devices. इसके पहले आपने क्या पढ़ा? ऊपर जो आपने पढ़ा वो क्या था? इनपुट डिवाइसेस, ठीक है। अभी आप लोग पढ़ेंगे output devices, चलिए जानते हैं। The output normally can be produce in two ways. जो आउटपुट होता है वो नॉर्मली दो तरीके से मिलता है। कैसे? एक तो होता है जो कि Monitor पर डिस्प्ले होता है और दूसरा है ऑन पेपर, ठीक है। हम जेरोक्स निकालते हैं, हार्ड कॉपी जिसे कहते हैं, ठीक है। ये दोनों क्या है आपका आउटपुट है।
Other kind of output such as speech output, mechanical output are also being used certain applications. कुछ आउटपुट हैं जैसे स्पीच आउटपुट हो गया, मैकेनिकल आउटपुट हो गया, ये भी आपके आउटपुट के प्रकार हैं, ठीक है। Some popular output devices are listed below. कुछ पॉपुलर Output devices के बारे में नीचे दिया गया है, ठीक है। देखते हैं कौन-कौन सी पॉपुलर Output devices हैं। सबसे पहले है आपका Monitor. Monitor क्या है? जो कंप्यूटर की जो स्क्रीन होती है ना, यही होती है आपकी Monitor, ठीक है। इस पे जब कोई भी रिजल्ट डिस्प्ले होता है, डेटा प्रोसेस होने के बाद डिस्प्ले होता है, तो हम कहते हैं हमें आउटपुट मिल गया, ठीक है। It is main and essential output device. सबसे मुख्य और सबसे आवश्यक Output device क्या है? Monitor. और इसे हम कहते हैं विजुअल डिस्प्ले यूनिट। Monitor को वी डी यू भी कहते हैं, ये चीज़ आप ध्यान रखना। अक्सर लोग Monitor कहते हैं, लेकिन Monitor का एक दूसरा नाम भी है जिसे हम कहते हैं V D U, visual display unit. Okay, it forms images. ये जो इमेजेस है इसको किस फॉर्म में करता है? डॉट्स के फॉर्म में। जो Monitor पे इमेजेस हमें दिखती है ना, वो डॉट के फॉर्म में होती है, बहुत ही टाइनी डॉट, बहुत ही छोटे डॉट्स के फॉर्म में होती है, जिसे हम कहते हैं पिक्सल। पिक्सल वर्ड आप सुनते हैं ना, इतने, इतने मेगा पिक्सल का कैमरा है, ठीक है, ये वर्ड आपने सुना होगा। That are arrange in rectangular form. और ये किस फॉर्म में अरेंज होता है? जो पिक्चर्स होती हैं, जो पिक्सल किस फॉर्म में अरेंज होती है इमेजेस? रेक्टेंगुलर फॉर्म में, आयताकार फॉर्म में, ठीक है। The smaller the pixel the better the image clarity और रेजोल्यूशन। जो पिक्सल हो वो जितना ही छोटा होगा, यानी जो डॉट्स है वो जितने ही टाइन, टाइनी होंगे, जितने ही छोटे होंगे, उतनी ही आपकी पिक्चर बेटर होगी, क्वालिटी, क्लैरिटी, रेजोल्यूशन सब में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अब आ गया आपका दूसरा Output devices क्या है? स्पीकर। इसके बारे में तो आप सब लोग जानते हैं, पिक्चर भी यहाँ पे दिया हुआ है। हम्म, स्पीकर चलाने में बहुत मज़ा आता है। <laughs> चलिए देखते हैं। The speakers are use to give output by the computer in the form of audio. जो आपका स्पीकर है ये आउटपुट किस फॉर्म में देता है? ऑडियो के फॉर्म में, ठीक है। You can listen to different sounds or music on the computer which help to make the environment lively. Lively का मतलब क्या होता है बच्चों? बहुत ही रोचक, यानी जो म्यूज़िक आप अलग-अलग साउंड्स, अलग-अलग म्यूज़िक आप कंप्यूटर पर सुनते हैं, कंप्यूटर की हेल्प से, ये इन्वायरमेंट को क्या बनाता है? बहुत ही रोचक, बहुत ही इंटरेस्टिंग बनाता है, ठीक है। स्पीकर का यूज हम कंप्यूटर में कोई भी सॉन्ग है स्पीकर को उससे कनेक्ट करके बजाते हैं ना, तो वो क्या करता है, एनवायरनमेंट को बहुत ही इंटरेस्टिंग बनाता है। वैसे भी डीजे चलता है तो माहौल अच्छा हो जाता है ना, तो कहने का सेंस यही है। चलिए आगे देखते हैं। अब है आपका Printers.
प्रिंट हर, आजकल प्रिंट का यूज़ कितना हम करते हैं, कोई भी कोई भी फॉर्म है, कोई भी डेटा है, कोई भी पीडीएफ है, ऑनलाइन पीडीएफ भी हम इनपुट प्रिंट करा के उसको पढ़ सकते हैं ईजिली, है ना। चलिए देखते हैं। Printers are used for producing output on paper. Printer क्या करता है? पेपर पे आउटपुट को प्रोड्यूस करता है, यानी Printer से हमें आउटपुट पेपर के थ्रू मिलता है, ठीक है। This is called a hard copy, जिसे हम कहते हैं हार्ड कॉपी। जो प्रिंट आउट हम लेके आते हैं उसे हम क्या कहते हैं? हार्ड कॉपी, ठीक है। There are a large variety of printing devices which can be classified as, बहुत सारी वैरायटी है प्रिंटिंग डिवाइसेस का, ठीक है, जिसे हम क्लासीफाइड कर सकते हैं। सबसे पहला है इम्पैक्ट Printer, दूसरा है नॉन इम्पैक्ट Printers, ठीक है। Printer की कई सारी वैरायटी है जिसको दो सेक्शन में क्लासीफाइड किया गया है, इम्पैक्ट Printer और नॉन इम्पैक्ट Printer. चलिए देखते हैं क्या है ये। ये है आपका इम्पैक्ट, इम्पैक्ट Printers, ठीक है। डॉट मैट्रिक्स Printer, ये इसका एग्जाम्पल है, ठीक है। ये है आपका ये इम्पैक्ट Printers, ठीक है। इमेज देख लिया आप लोगों ने। चलिए अब इसके बारे में जानते हैं क्या है इसकी quality. The impact printer contains a print head that strike on paper. Impact printer में क्या होता है बच्चों, उसको जो हेड्स होता है वो पेपर पे स्ट्राइक करता है, यानी पेपर पे फोर्स करता है, ठीक है। और एक रिबन होता है इसमें जिसमें इंक होता है, ये प्रिंट, प्रिंट हेड और पेपर के बीच में इंसर्ट होता है, ठीक है। जब प्रिंट हेड स्ट्राइक करता है रिबन पे तो इंक पेपर पे होता है और टेक्स्ट फॉर्म होता है, ठीक है। इंक पेपर पे आ जाता है और टेक्स्ट को फॉर्म करता है, ठीक है। ये बहुत ही चीप यानी बहुत ही सस्ता, बहुत ही स्लो और बहुत ही नॉइजी है, क्योंकि ये इम्पैक्ट, इम्पैक्ट की वजह से, ठीक है। इसका एग्जाम्पल है dot matrix printers and daisy wheel printers. इसका एग्जाम्पल क्या है? Dot matrix printers and daisy wheel printers, ठीक है। यहाँ पे डॉट मैट्रिक्स Printer का पिक भी दे रखा है, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा Printer नहीं है इम्पैक्ट Printer, ठीक है। ये बहुत ही स्लो भी काम करता है और बहुत ही शोर करता है और बहुत ही चीप है, ठीक है। चलिए देखते हैं नॉन इम्पैक्ट Printer का क्या है। ये है आपका नॉन इम्पैक्ट Printer, इसको भी देख लीजिए आप लोग। ये तो आप देखते हैं हर शॉप पे, स्कूल में, हर जगह आपको नज़र आएगा, आपके स्कूल में भी होगा ये, है ना। इंकजेट, इंकजेट Printer, ठीक है। इसके बारे में जानते हैं इसकी क्या क्वालिटी है। Non impact printer, non impact printers on the other hand do not physically strike on the paper. ये जो Printer है ये पेपर पे स्ट्राइक नहीं करता है, ये जो प्रिंट होता है इसमें पेपर पे स्ट्राइक, इम्पैक्ट Printer पे क्या है, पेपर पे स्ट्राइक करता है, ठीक है।
ये electrostatical charge toners to transfer image on a paper using laser beam और फायर्स इंक ऑन पेपर। ये क्या होता है, इसमें इलेक्ट्रोस्टैटिकल चार्ज होता है टोनर, ये इस पे जो इमेज फॉर्म होती है वो लेज़र बीम या फायर इंक के थ्रू इस पे पेपर प्रिंट होता है, ठीक है। जैसे एग्जांपल में क्या है, इसमें लेज़र Printer और इंकजेट Printer, ठीक है। और ये आपका ज़्यादा अच्छा और ज़्यादा बेटर है नॉन इम्पैक्ट Printer. इसका एग्जाम्पल क्या है, laser printer, inkjet printer. Difference क्या है, इसमें लेज़र बीम की वजह से, लेज़र बीम के थ्रू इसमें प्रिंट होता है या फायर इंक, ठीक है, पेपर पे। और ये ज़्यादा शोर नहीं करता, चीप नहीं होता, मतलब बेटर है ये, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। इतना आप लोग अच्छे से रिवीजन कर लो, लेक्चर को दो से तीन बार आप लोग अच्छे से सुन लीजिएगा, आपको अच्छे से सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। अगर आप लोग को कुछ समझ में नहीं आता है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में, ठीक है। और परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपका सिलेबस कवर होगा पूरा, ठीक है। एक चैप्टर एक वीडियो में नहीं कवर हो सकता है, इसलिए कई पार्ट्स में कम कवर करूँगी मैं, लेकिन सारा आपका सिलेबस कवर होगा, ठीक है। आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है और ना ही इधर उधर भटकने की ज़रूरत है, ठीक है। आप विज़िट करते रहिए। और अगर आप लोग को लेक्चर पसंद आ रहा है, आप लोग को सारी चीज़ें समझ में आ रही हैं, तो एक लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है। अगर आप लाइक करोगे, सब्सक्राइब करोगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। Thank you so much for listening me. Be happy, stay healthy, have a good day, bye bye.